आज की क्लास में हम objectstyle पे बात करेंगे। मैं window menu पे आऊंगी, dockers, और dockers में फोर्थ नंबर पर हमारे पास objectstyle का ऑप्शन है। हम कंट्रोल एफ फाइव प्रेस करके भी इसकी विंडो को ओपन कर सकते हैं, या यहाँ मैं objectstyle पे क्लिक करूँ तो मेरे पास इस तरह की विंडो आती है।
मैं हूं आपकी टीचर mubina bari और आप देख रहे हैं effort for success. मज़ीद वीडियोस और अपडेट के लिए आप हमारी वेबसाइट विज़िट कर सकते हैं। उसके अलावा आप हमें हमारे फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं।
Objectstyle में हमने जो भी स्टाइल अप्लाई किए होते हैं उनको सेव कर सकते हैं अपने किसी नेक्स्ट प्रोजेक्ट में यूज करने के लिए। ये स्टाइल अगर हम पहले से बना चुके हैं तो भी उनको सेव कर सकते हैं, और अगर हमने पहले से नहीं बनाए और यहीं पे उसको बना रहे हैं तो हम उसे सेव कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने एक रेक्टेंगल बनाया है, उसमें एक लाइन लगाई है, कुछ टेक्स्ट लिखा है और ये एक शेप बेसिक शेप में से ऐड की है। Objectstyle में हम किसी भी ऑब्जेक्ट की शेप को सेव नहीं कर सकते। हमने जो उस पर कलर अप्लाई किया है, ग्रेडियंट अप्लाई किए हैं, पैटर्न फिल किए हैं, वो हमने उसकी आउटलाइन की जो डिजाइनिंग की है वो हम सेव कर सकते हैं। जैसे आप देखिए, मैं यहाँ पर अपने इस रेक्टेंगल को सिलेक्ट करूंगी। रेक्टेंगल को सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ से न्यू स्टाइल के ऑप्शन पे क्लिक करूंगी और न्यू स्टाइल का ऑप्शन यहाँ हमारे पास फर्स्ट पे मौजूद है। मैं यहाँ पे क्लिक करूंगी तो यहाँ मेरे पास इस तरह का पैनल आएगा। यहाँ से वो मुझसे पूछ रहा है कि मैंने आउटलाइन का स्टाइल यहाँ सेव करना है, फिल का, transparency, character, paragraph, frame, call out या डायमेंशन। इसमें से मैं जिस स्टाइल को भी सेव करना चाहूँ वो मैं कर सकती हूँ। अभी हमने इस रेक्टेंगल में कलर फिल करना है तो मैं यहाँ से फिल ऑप्शन सिलेक्ट करूंगी। जब मैं फिल ऑप्शन सिलेक्ट करूंगी तो यहाँ पे मुझे कलर फिल करने से रिलेटेड तमाम ऑप्शन शो हो जाएंगे। यहाँ से अगर मैं इसमें फाउंटेन फिल सिलेक्ट करना चाहती हूँ तो मैं यहाँ से फाउंटेन फिल सिलेक्ट करूंगी तो मेरे पास ये कलर पैनल आएगा। यहाँ से मैं कलर सिलेक्ट कर सकती हूँ। अब यहाँ मेरे पास डिफॉल्ट ग्रे कलर शो हो रहा है। अगर मैं ऐसे ही अप्लाई कर दूंगी तो ये ग्रे कलर ही यहाँ पे आएगा, लेकिन अगर मैं इस कलर को चेंज करना चाहती हूँ तो मैं यहाँ से कलर सिलेक्ट कर सकती हूँ कि मैंने किस कलर में यहाँ पे कलर अप्लाई करना है। मैं यहाँ से ये स्लाइडर मुझे जो नजर आ रहे हैं, मैं इस पे क्लिक करूँ, चाहे इस साइड वाले स्लाइडर पे चाहे इस साइड वाले स्लाइडर पे, तो मेरे पास ये ऑप्शन शो हो जाएगा। इस वाले स्लाइडर में हमारे पास ब्लैक कलर है तो यहाँ ब्लैक कलर शो हो रहा है। इस वाले स्लाइडर में हमारे पास व्हाइट कलर है तो यहाँ व्हाइट शो हो रहा है। और अगर मैं यहाँ कोई और कलर फिल करूँ और जब मैं सिलेक्ट करूंगी तो वो कलर शो होगा, और जब मैं सिलेक्शन खत्म कर दूंगी तो आप देखें यहाँ पे क्रॉस लगा हुआ है, ये कलर शो नहीं हो रहे। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूंगी और सिलेक्ट कर सकती हूँ कि मुझे यहाँ कौन सा कलर फिल करना है। मैं यहाँ क्लिक करके कलर सिलेक्ट कर सकती हूँ।
उसके अलावा अगर मुझे कलर पैलेट में से कलर लेना है तो मैं ये आई ड्रॉपर सेलेक्ट करूंगी और उस कलर पे क्लिक करूंगी जो कलर मुझे चाहिए। अगर मैं इस येलो कलर पे क्लिक करूं तो आप देखें येलो कलर यहाँ पे आ गया। मैं इसके अलावा भी कोई कलर सिलेक्ट कर सकती हूँ और यहाँ से इसको मूव करके भी यहाँ से कलर चेंज कर सकती हूँ जो कलर मुझे चाहिए। मैं यहाँ से ये वाला येलो कलर सिलेक्ट कर देती हूँ और यहाँ पे क्रॉस करूंगी तो ये येलो और ब्लैक कलर में ग्रेडियंट मेरे पास आ रहा है। अब अगर मैं इसका कलर चेंज करना चाहूँ और यहाँ से दोबारा मैं इस पर क्लिक करूंगी और यहाँ से मैं कलर सिलेक्ट कर सकती हूँ। यहाँ से मैं कुछ गोल्डन टाइप कलर सिलेक्ट कर लेती हूँ। मैं ये वाला कलर सिलेक्ट करके ओके कर दूंगी। तो आप देखें इन्हीं दो शेड्स में हमारे पास ग्रेडियंट बन रहा है। अब यहाँ से मैं डिसाइड कर सकती हूँ कि मैंने किस शेप में यहाँ पे ग्रेडियंट अप्लाई करना है। मैं यहाँ पे रेक्टेंगुलर फाउंटेन फिल सिलेक्ट करूंगी और सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ से अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो ये स्टाइल यहाँ पे अप्लाई भी हो जाएगा और उसके अलावा यहाँ पर शो भी हो जाएगा। अब अगर मैं इसका नाम चेंज करना चाहूँ तो मैं नाम भी चेंज कर सकती हूँ। मैं यहाँ पे जहाँ पे फिल वन लिखा हुआ है डबल क्लिक करूंगी तो मेरे पास कर्सर आ जाएगा और यहाँ से फिल वन को मैं बैक स्पेस की मदद से रिमूव करके जो मैंने कलर फिल किया है उसका नाम रख सकती हूँ या ग्रेडियंट फिल किया है, मैं अपनी सहूलत के लिए याद रखने के लिए कोई भी नाम रख सकती हूँ। मैं इसे येलो नाम ही दे देती हूँ और बाहर क्लिक करूंगी तो इसका नाम फिल वन से चेंज होकर येलो हो गया। उसके बाद अगर मैं अपनी शेप में कलर फिल करना चाहूँ तो मैं इसको सिलेक्ट करूंगी और अगर मैं ऐसे ही अप्लाई कर दूं तो यही कलर इस पे अप्लाई हो जाएगा। और अगर मैं कोई और कलर अप्लाई करना चाहती हूँ तो मैं यहाँ से दोबारा न्यू स्टाइल पे क्लिक करूंगी तो एक और स्टाइल हमारे पास ऐड हो जाएगा। अब वो मुझसे पूछ रहा है कि यहाँ मैंने किस चीज का स्टाइल ऐड करना है, आउटलाइन का, फिल का, ट्रांसपेरेंसी, करेक्टर। यहाँ से मैं फिल ही दोबारा सिलेक्ट करूंगी और सिलेक्ट करने के बाद अगर मैं कोई पैटर्न सिलेक्ट करना चाहूँ तो कर सकती हूँ। यहाँ से मैं वेक्टर पैटर्न सिलेक्ट करूंगी तो मेरे पास यहाँ पैटर्न आ जाएंगे। यहाँ पे क्लिक करके मैं यहाँ से इन पैटर्न को चेंज भी कर सकती हूँ। मैं यही पैटर्न रहने देती हूँ और यहाँ पे अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो इस सर्कल में वो पैटर्न आ जाएगा जो हमने सिलेक्ट किया था। और यहाँ पे फिल वन के नाम से दोबारा हमारे पास ऑप्शन आ रहा है। अगर हम नाम चेंज करना चाहें तो यहाँ पे भी नाम चेंज कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ इस आउटलाइन को सिलेक्ट करूंगी। आउटलाइन को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ दोबारा न्यू स्टाइल पे क्लिक करूंगी और अब हमने आउटलाइन का स्टाइल डिफाइन करना है तो यहाँ से मैं इस आउटलाइन के ऑप्शन को क्लिक करूंगी तो यहाँ अब जो नीचे मेरे पास ऑप्शन आए हैं वो आउटलाइन के हैं। जब मैंने फिल को सिलेक्ट किया था तो यहाँ जितने ऑप्शन मेरे पास आए थे वो फिल से रिलेटेड थे। अब जब मैंने आउटलाइन को सिलेक्ट किया है तो यहाँ मेरे पास आउटलाइन के ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ से मैं आउटलाइन का कलर चेंज कर सकती हूँ, उसकी थिकनेस चेंज कर सकती हूँ और उसके स्टाइल को चेंज कर सकती हूँ। मैं यहाँ से इसकी थिकनेस को ज़्यादा करके तीन एम एम कर देती हूँ और उसके बाद मैं यहाँ से इसके कलर को चेंज करके मैं यहाँ से ऑरेंज कलर सिलेक्ट करूंगी और सिलेक्ट करने के बाद मैं इसको क्रॉस कर देती हूँ तो यहाँ ऑरेंज कलर आ गया। उसके बाद मैं इसके स्टाइल को चेंज कर देती हूँ। मैं इसके स्टाइल को चेंज करके डैश कर देती हूँ तो यहाँ पे डैश आ गई। उसके बाद मैं अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो वो स्टाइल यहाँ पर मेरी लाइन पे अप्लाई हो गया और यहाँ पे आउटलाइन वन के नाम से मेरे पास स्टाइल आ गया है। अगर मैं इसका नाम चेंज करना चाहूँ तो कर सकती हूँ। उसके बाद मैं दोबारा इस टेक्स्ट पे आती हूँ। टेक्स्ट पे आने के बाद मैं दोबारा न्यू स्टाइल पे क्लिक करती हूँ तो अब मैं करेक्टर पे काम कर रही हूँ। अगर मेरे पास पैराग्राफ टेक्स्ट है तो मैं पैराग्राफ सेलेक्ट करूंगी और पैराग्राफ में जितने भी हमारे पास ऑप्शन आते हैं वो अलाइनमेंट से रिलेटेड हैं। यहाँ से हम अपने टेक्स्ट को अलाइन कर सकते हैं और अगर मेरे पास करेक्टर है तो मैं करेक्टर पे क्लिक करूंगी और अब जो मेरे पास नीचे ऑप्शन आए हैं वो टेक्स्ट को एडिट करने से रिलेटेड है। यहाँ पे मैं इसका फॉन्ट चेंज कर सकती हूँ, इसके साइज को चेंज कर सकती हूँ और इसके कलर को भी चेंज कर सकती हूँ। मैं यहाँ पर क्लिक करूंगी तो मेरे पास तमाम फॉन्ट आ जाते हैं। यहाँ से मैं brush script S T D regular medium यहाँ पे सिलेक्ट कर देती हूँ और फॉन्ट चेंज करने के बाद अब मैं यहाँ से इसका कलर भी चेंज कर देती हूँ। कलर चेंज करके मैं येलो कलर ही ले लेती हूँ और यहाँ से क्रॉस कर देती हूँ। अब अगर मैं इसके साइज को चेंज करना चाहूँ तो मैं यहाँ पर ऊपर वाले ट्रायंगल पे क्लिक करके इसके फॉन्ट को बड़ा कर सकती हूँ और नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसके फॉन्ट को छोटा कर सकती हूँ। यहाँ से मैं जो भी सेटिंग करना चाहूँ कर सकती हूँ और यहाँ टेक्स्ट को एडिट करने से रिलेटेड जितने भी ऑप्शन हैं उन तमाम ऑप्शन को हम अपने टेक्स्ट मेन्यू में टेक्स्ट प्रॉपर्टी वाली क्लास में देख चुके हैं और अगर आपने वो क्लास देखी है तो इनको अच्छे से एडिट करना आपको आ जाएगा। अपने टेक्स्ट को आप अपनी मर्जी से एडिट कर सकते हैं और एडिट करने के बाद आप अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करें तो आप देखें आपका फॉन्ट यहाँ पे चेंज हो गया। मैंने जो स्टाइल यहाँ सिलेक्ट किया था वो यहाँ पे आ गया, जो कलर सिलेक्ट किया था यहाँ पे आ गया, जो साइज सिलेक्ट किया था वो यहाँ पे आ गया। अब अगर मैं इसके साइज को दोबारा थोड़ा बड़ा करना चाहूँ तो यहाँ पे क्लिक करके मैं उसको बड़ा कर सकती हूँ। मैं इसको बड़ा कर देती हूँ। अब आप देखें यहाँ करेक्टर वन के नाम से मेरे पास ये स्टाइल ऐड हो चुका है। इस तरह से हम जो भी वर्किंग कर रहे होते हैं उसको सेव कर सकते हैं और सेव करने के बाद किसी दूसरे ऑब्जेक्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद मैं अपने दूसरे पेज पे आती हूँ तो यहाँ मैंने एक सर्कल ड्रॉ किया है, इसमें एक लाइन लगाई है, टेक्स्ट लिखा है और एक शेप ड्रॉ की है। अब इस पे इसी स्टाइल को अगर मैं अप्लाई करना चाहूँ जो यहाँ पे मैंने सेव किया है तो मुझे दोबारा से उस तरह से ग्रेडियंट बनाने की या पैटर्न सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। मैं जस्ट इसको सिलेक्ट करूंगी अपने सर्कल को। सिलेक्ट करने के बाद और अगर यहाँ पे मैं अगर इसी बैकग्राउंड को इसमें फिल करना चाहूँ तो इसको सिलेक्ट करूंगी तो ये यहाँ पे शो हो जाएगा। अब मजीद अगर मैं यहाँ पे इसमें चेंजिंग करना चाहूँ तो कर सकती हूँ, अगर बिल्कुल ऐसे ही फिल करना चाहूँ तो मैं अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो ये यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ से इस आउटलाइन को सिलेक्ट करूंगी और यहाँ से आउटलाइन वाले ऑप्शन को क्लिक करूंगी तो आउटलाइन के ऑप्शन आ गए। अब मैं अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो वही स्टाइल इस पे अप्लाई हो गया जो पहले हमने डिफाइन किया था। उसके बाद मैं इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करूंगी, करेक्टर वन पे आऊंगी तो यहाँ मेरे पास करेक्टर को एडिट करने से रिलेटेड ऑप्शन आ जाएंगे, लेकिन मैं बिना कुछ टच किए जस्ट अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो वही स्टाइल यहाँ पे आ जाएगा जो मेरे पास पहले था। उसके बाद मैं अपनी इस शेप को सिलेक्ट करूंगी और यहाँ पे फिल वन पे आकर अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो ये पैटर्न यहाँ पे अप्लाई हो गया। लेकिन जरूरी नहीं है कि हम उसी तरह से फिल करें। अगर ये पैटर्न मैं इस बैकग्राउंड में फिल करना चाहूँ तो भी कर सकती हूँ। मैं इस बैकग्राउंड को सिलेक्ट करूंगी और यहाँ से फिल वन पे आऊंगी और फिल वन पे आकर अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो इस बैकग्राउंड में ये कलर आ जाएगा। और उसके बाद मैं इसको सिलेक्ट करके इस शेप में अगर येलो वाले ऑप्शन को फिल करना चाहूँ और अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूँ तो ये ऑप्शन यहाँ पे फिल हो जाएगा। अगर मैं इस ऑप्शन को सिलेक्ट करती हूँ और सिलेक्ट करने के बाद इस टेक्स्ट के कलर को चेंज करना चाहूँ तो यहाँ से करेक्टर पे आऊंगी तो ये ऑप्शन मेरे पास आ गया। अब जरूरी नहीं है कि मैं वही अप्लाई करूं जो यहाँ पे है। अगर मैं इसको चेंज करना चाहूँ तो मैं कर सकती हूँ। मैं यहाँ पे क्लिक करके अगर इसके कलर को ब्लू कर देती हूँ या ग्रीन कर देती हूँ तो आपको साथ यहाँ पे नजर भी आ रहा है कि जो अच्छा लगेगा वो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। मैं ये वाला ब्राउन कलर यहाँ पे सिलेक्ट करके ओके करूंगी तो ये ब्राउन कलर अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद मैं इस आउटलाइन के कलर को भी अगर चेंज करना चाहूँ तो मैं यहाँ से आउटलाइन वाले ऑप्शन पे आऊंगी और यहाँ से डार्क कलर सेलेक्ट करके ओके कर दूंगी। इस तरह से आप स्टाइल को सेव कर सकते हैं जो स्टाइल आप अप्लाई कर रहे हैं अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट के लिए। अगर आपने कोई एक स्टाइल बनाया है और उसको काफ़ी जगह पे यूज़ करना है तो उसके लिए बेहतर यही है कि आप बार बार बनाने की मेहनत से बच जाएंगे और आप उसको इसमें सेव कर सकते हैं और सेव करने के बाद जब चाहें उसको अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप इनमें से कुछ डिलीट करना चाहें तो जैसे ही आप जिस फील्ड को डिलीट करना चाहें उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ डिलीट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। ये देखें, ये डिलीट हो गया। यहाँ से अब आउटलाइन की प्रॉपर्टी डिलीट हो चुकी है, लेकिन जो आउटलाइन हमने यहाँ अप्लाई की है वो वहां पे मौजूद है, वो डिलीट नहीं हुई। यानी कि आप उस फील्ड को अप्लाई करने के बाद अगर आपको लगता है कि अब मजीद आपको उसकी ज़रूरत नहीं है तो आप उसको डिलीट भी कर सकते हैं।
उसके बाद मैं अपने पेज थ्री पे आती हूँ। और अगर हम कुछ ऑलरेडी डिजाइन कर चुके हैं तो उसको कैसे ऐड करेंगे, मैं पहले इन सबको डिलीट कर देती हूँ। वैसे तो आप दो तीन ऑब्जेक्ट की तमाम फील्ड को भी इसमें सेव करके रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप उनको डिलीट करें, लेकिन अगर आप उनको सेव नहीं रखना चाहते तो आप उनको डिलीट कर सकते हैं। मैं पहले ये तमाम फील्ड डिलीट कर देती हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। अब देखिए हमारे पास तमाम फील्ड डिलीट हो चुकी हैं। मैं इसको सिलेक्ट करूंगी और उसके बाद यहाँ पे जो मेरे पास न्यू स्टाइल का ऑप्शन आ रहा है इसकी बार पे राइट क्लिक करूंगी। राइट क्लिक करने के बाद अब अगर मैंने न्यू स्टाइल ऐड करना है तो मैं यहाँ न्यू स्टाइल पे क्लिक करूंगी और अगर पहले से बने हुए स्टाइल को मैंने अप्लाई करना है तो मैं न्यू फ्रॉम सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी। और यहाँ से वो मुझसे पूछ रहा है कि मैंने आउटलाइन के स्टाइल को यहाँ पे ऐड करना है, फील को या ट्रांसपेरेंसी को। मैंने टेक्स्ट सेलेक्ट नहीं किया तो इसलिए मुझे टेक्स्ट शो नहीं हो रहा, आउटलाइन और फिल मेरे पास मौजूद है तो मैं यहाँ फिल ऑप्शन पे क्लिक करूंगी तो मेरे पास फिल वन नाम यहाँ पे आ रहा है। अगर मैं इस नाम को चेंज करना चाहूँ तो कर सकती हूँ, मैं इसे चेंज करके रेड कर देती हूँ और अगर ना चेंज करना चाहूँ तो फिल वन के नाम से वो स्टाइल मेरे पास आ जाएगा। और उसके बाद नीचे ओपन objectstyle docker, इस पे चेक लगा हुआ होना चाहिए ताकि आपको ये dockers में शो हो सके। उसके बाद मैं ओके कर दूंगी तो आप देखिए रेड नाम से ये स्टाइल मेरे पास आ गया। जो कलरिंग मैंने ली है वो यहाँ पे शो हो रही है। अब अगर मैं इस कलर को चेंज करना चाहूँ तो चेंज भी कर सकती हूँ और अगर इसको बिल्कुल ऐसे ही रखना चाहूँ तो मैं ऐसे भी रख सकती हूँ। उसके बाद अगर मैं इस करेक्टर स्टाइल को ऐड करना चाहती हूँ तो मैं इसको सिलेक्ट करूंगी और दोबारा न्यू स्टाइल वाली ऑप्शन पे आके राइट क्लिक करूंगी, न्यू फ्रॉम सिलेक्टेड। अब यहाँ करेक्टर का ऑप्शन, पैराग्राफ का ऑप्शन और ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन मुझे शो हो रहा है। अब आउटलाइन और फिल का ऑप्शन शो नहीं हो रहा क्योंकि अब मैं टेक्स्ट पे काम कर रही हूँ। अब यहाँ से मैं करेक्टर पे क्लिक करूंगी और मैं करेक्टर वन ही नाम रहने देती हूँ और यहाँ से ओके करूंगी तो ये करेक्टर का स्टाइल मेरे पास आ गया और नीचे टेक्स्ट को एडिट करने से रिलेटेड तमाम ऑप्शन मेरे पास आ गए। अब स्टाइल के नीचे स्टाइल सेट है, अगर मैं इसको यूज करना चाहती हूँ तो मैं एक साथ इन सबको सिलेक्ट करके भी इसमें ऐड कर सकती हूँ। मैं इन सबको एक साथ सिलेक्ट करूंगी, सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से पकड़कर ड्रैग करूंगी और ड्रैग करके यहाँ पे स्टाइल सेट वाले ऑप्शन पे लाकर इसको छोड़ दूंगी। तो आप देखें ये तमाम फील्ड यहाँ पे आ गई। ये स्टाइल सेट वन है जिसमें मुझे बैकग्राउंड कलर फील हो रहा है, ये मेरे पास स्टाइल टू है। अगर मैं इस पे क्लिक करूं तो ये इसकी फीलिंग शो कर रहा है। स्टाइल थ्री है मेरे पास जो कि मुझे इस लाइन के स्टाइल को डिफाइन कर रहा है। स्टाइल फोर है मेरे पास जिसमें इस आउटलाइन की फीलिंग को शो कर रहा है। इस तरह से अगर हमने पहले से कुछ बनाया है और उसको एक साथ ऐड करना चाहते हैं तो हम सबको सिलेक्ट करके स्टाइल सेट वाले ऑप्शन पे ड्रैग करेंगे। उसमें जितने भी ऑप्शन होंगे, फीलिंग होगी, आउटलाइन की फीलिंग होगी, पैराग्राफ टेक्स्ट होगा या करेक्टर टेक्स्ट होगा, जो भी होगा उन सब की अलग अलग फील्ड खुद से बन कर आ जाएगी।
उसके बाद नीचे डिफॉल्ट ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी है। तो इनमें आर्टिस्टिक मीडिया है, artistic text, call out, dimension, graphic और पैराग्राफ टेक्स्ट है। अगर हम इनमें से किसी को ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। अब ये स्टाइल मैंने यहाँ पे ऐड कर लिए हैं। अब अगर मैं इनको यूज करना चाहती हूँ, मैं अपने पेज फोर पे आ जाती हूँ और इसी तरह से बने हुए स्टाइल को मैं यहाँ पे ऐड कर सकती हूँ। मैं इसको सिलेक्ट करूंगी और यहाँ से स्टाइल टू को सिलेक्ट करूंगी और यहाँ पे अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो ये इस पे अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद मैं इसको सिलेक्ट करूंगी, स्टाइल वन को सिलेक्ट करूंगी और अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो ये यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। मैं टेक्स्ट सिलेक्ट करूंगी और यहाँ से स्टाइल फोर को सिलेक्ट करूंगी और अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो ये टेक्स्ट पे ये स्टाइल अप्लाई हो गया। अब अगर मैं इसके फॉन्ट को ड्रैग करके भी छोटा कर सकती हूँ, क्योंकि फॉन्ट चेंज करने से इस पे वही साइज अप्लाई हुआ है जो पहले हमने सेव किया था। ये साइज को भी कॉपी करता है। अब मैं यहाँ से इसके साइज को थोड़ा छोटा कर देती हूँ। उसके बाद मैं इस आउटलाइन को सिलेक्ट करूंगी, स्टाइल थ्री पे आऊंगी और अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक कर दूंगी तो वो तमाम स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो जाएंगे। इस तरह से हम किसी भी स्टाइल को यहाँ पे सेव कर सकते हैं और जब चाहें उसको यूज कर सकते हैं। उसके बाद ये नीचे जो ऑप्शन हमारे पास है, अगर मैं इस पे क्लिक करूं तो यहाँ मेरे पास तीन ऑप्शन है, import style sheet, export style sheet, set as new document default. अगर मैं स्टाइल को जस्ट इसी टाइम यूज करना चाहती हूँ, मेरे पास एक से ज्यादा शेप्स हैं और मैं उस स्टाइल को अप्लाई करना चाहती हूँ सब पे, तो मैं यहाँ पे स्टाइल में ऐड करके उनको बार-बार अप्लाई कर सकती हूँ। लेकिन जैसे ही मैं इस सॉफ्टवेयर को बंद करूंगी ये तमाम स्टाइल खुद ब खुद डिलीट हो जाएंगे। जब मैं next time object style window को ओपन करूंगी तो मेरे पास कोई स्टाइल शो नहीं हो रहा होगा। लेकिन अगर मैं उस स्टाइल को बार-बार यूज करना चाहती हूँ, जब चाहूँ मैं उसको यूज कर लूँ, तो उसके लिए मुझे एक्सपोर्ट करके उसको सेव करना होगा। तो मैं यहाँ से एक्सपोर्ट स्टाइल शीट पे क्लिक करूंगी। अब मैं इसे जिस लोकेशन पे चाहूँ सेव कर सकती हूँ। अब मैं इसे डेस्कटॉप पे ही सेव करूंगी और यहाँ corel draw स्टाइल शीट लिखा हुआ भी शो हो रहा है। अब मैं इसको एक्सपोर्ट कर दूंगी और अब वो यहाँ मुझसे पूछ रहा है कि मैंने इसके स्टाइल को भी सेव करना है, स्टाइल सेट को सेव करना है, default object property, colour style, इसमें से जो ऑप्शन मैं सेव करना चाहती हूँ, स्टाइल और स्टाइल शीट पे चेक लगा कर मैं यहाँ से ओके कर दूंगी। अब ये स्टाइल शीट सेव हो चुकी है। अब मैं अपने इस सॉफ्टवेयर को बंद कर देती हूँ। अब मेरा ये सॉफ्टवेयर बंद हो चुका है। मैं दोबारा corel draw ओपन करूंगी, न्यू डॉक्यूमेंट लूंगी और ओके कर दूंगी। अपने सॉफ्टवेयर को ओपन करने के बाद मैं यहाँ एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेती हूँ। रेक्टेंगल ड्रॉ करने के बाद अब आप देखें यहाँ मेरे पास कोई स्टाइल मौजूद नहीं है और वो स्टाइल जो मैंने पहले सेव किए थे अगर मैं इनको दोबारा यूज करना चाहती हूँ तो मैं अब इस ऑप्शन पे क्लिक करूंगी और यहाँ से इंपोर्ट स्टाइल के ऑप्शन पे क्लिक करूंगी तो मेरे पास इस तरह की विंडो आ जाएगी।
यहाँ से मैं अपनी स्टाइल शीट को सिलेक्ट करूंगी। मैंने इसको कोई नाम नहीं दिया था तो ये स्टाइल शीट के नाम से ही सेव है। अगर मैं इसे कोई नाम देती तो वो उसी नाम से सेव होती। अब मैं इसको सिलेक्ट करूंगी और सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ से इंपोर्ट कर लूंगी और यहाँ से ओके कर दूंगी। ओके करने के बाद अब देखें जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगी तो यहाँ रेड और करेक्टर वन के नाम से दो फाइल मैंने स्टाइल में सेव की थी तो वो यहाँ शो हो रही हैं। और अगर मैं स्टाइल सेट पे क्लिक करती हूँ तो तमाम स्टाइल के सेट यहाँ पे शो हो रहे हैं और यहाँ जो ऑप्शन मेरे पास है मैं उन पे ये स्टाइल अप्लाई कर सकती हूँ। अब मेरे पास ये जस्ट मैंने रेक्टेंगल लगाया है और अगर मैं इस फिलिंग को इस पे अप्लाई करना चाहूँ तो मैं इसको सिलेक्ट करूंगी और अप्लाई सिलेक्टेड पे क्लिक करूंगी तो ये यहाँ पे अप्लाई हो गया। objectstyle का ऑप्शन हमारे लिए बहुत यूजफुल हो जाता है, स्पेशली उस वक्त जब हमारे पास एक ही स्टाइल का काफी सारा काम हो या हमें कोई एक कंपनी काम दे रही है और वो हमसे बिजनेस कार्ड भी बना रही है, हमसे ब्रोशर्स वगैरह बनवा रही है, उसके अलावा बैनर्स बना रही है और उन तमाम में वो सेम स्टाइल को ही फॉलो करना चाह रहे हैं, तो हम उसको स्टाइल में सेव कर सकते हैं और उन तमाम चीज़ों पे बार-बार यूज कर सकते हैं, ना कि हर दफ़ा बनाकर अपने टाइम को ज़ाया करें।
अगर आपको ये क्लास पसंद आई है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए ताकि वो भी सीख सकें। आप अपने क्वेश्चंस और व्यूज़ नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके।